दोस्तों, गुजरात मोदी जी का गढ़ है गुजरात, अमित शाह का गढ़ है गुजरात। बीजेपी का 27 साल से गुजरात में एक छत्र राज है। उसके बाद भी गुजरात की लोकसभा सीटों पर मामला फंस चुका है। यूपी, बिहार, महाराष्ट्र में एक बड़ा झटका तो बीजेपी को लगने जा ही रहा है कि अब मोदी शाह के गढ़ में बीजेपी को लोकसभा सीटें अगर हारनी पड़े, एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, पांच नहीं, छह नहीं, सात से अधिक सीटें गंवानी पड़े, तो समझ जाइए कि मोदी शाह रात को चैन से जो है सो नहीं पा रहे हैं। लेकिन किसने कितने सीटों पर बीजेपी की खटिया खड़ी कर दी, बताएंगे आगे आपको वीडियो में विस्तार से। लेकिन पहले आपसे कहूंगी कि देशनीति को सब्सक्राइब दोस्तों जरूर करें। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का देशनीति पर।
देशनीति, केवल सच्ची और पक्की खबरें।
2024 Loksabhachunav दोस्तों सर पर है। महज दो हफ्ते बाद चुनाव शुरू हो जाएगा 19 अप्रैल को। ऐसे में मोदी जी का गढ़, अमित शाह का गढ़, गुजरात में बगावत की गूंज अगर मोदी के गृह राज्य में गूंज रही है तो सोचिए मोदी शाह का क्या हाल हो रहा होगा। वो गुजरात जहां विधानसभा हो चाहे लोकसभा हो, हर चुनाव में सिर्फ भाजपा या भगवा या कमल खिलता है। भाजपा की जीत जहां पक्की है, उस जगह पर, उस गुजरात में चुनावी समीकरण पूरी तरह से पलट गया है। लेकिन किसने पलटा है? किसने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृहमंत्री अमित शाह के गृह राज्य में सेंध लगाया है? गृह राज्य गुजरात में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है फिलहाल, बताएंगे उनके बारे में। एक तरफ भाजपा के जमीनी कार्यकर्ता खुलकर अपने ही लोकसभा उम्मीदवारों का विरोध कर रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ पार्टी की ही दिग्गज नेता पर्दे के पीछे से इसे हवा दे रहे हैं। ये ऐसे दिग्गज नेता हैं जिन्हें पार्टी ने किनारे लगा दिए हैं। पार्टी कार्यकर्ताओं का कहना है कि हाईकमान टिकट अपने हिसाब से दे रहा है, लेकिन हमें वो टिकट मंजूर नहीं है, हमें वो उम्मीदवार मंजूर नहीं है। हम पर पार्टी उम्मीदवारों को रिकॉर्ड मतों से जिताने का दबाव है, लेकिन हम वो काम नहीं करेंगे। दोस्तों, इस चुनाव में सबसे ज्यादा कहीं पर मामला पेच फंसा हुआ है वो है गुजरात, क्योंकि गुजरात में 26 लोकसभा सीटें हैं और हमेशा से ही भारतीय जनता पार्टी 26 के 26 सीटों के साथ जीत दर्ज कराती आई है। लेकिन 2024 चुनाव में पूरी तरह से खेल जो है वो यू टर्न ले लिया है। इस चुनाव में कई ऐसे नेता भी चुनावी मैदान में हैं जिनकी जमीनी पकड़ है ही नहीं। भारतीय जनता पार्टी ने इस बार लोकसभा उम्मीदवारों की जो सूची जारी की है और जो भाजपा गुजरात है वहां से जिन्हें चुनाव लड़ाया जा रहा है, वो बिल्कुल भी उनके लिए काम करने के लिए कार्यकर्ता तैयार नहीं है। उनके पास कोई पॉलिटिकल एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन नरेंद्र मोदी ने ऐसे एमपी, ऐसे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट के तौर पर इन्हें क्यों प्रोजेक्ट करना चाह रहे हैं, इसे लेकर के भारतीय जनता पार्टी के जो लोकल नेता हैं, जो कार्यकर्ता हैं, वो काफी नाराज और नाखुश नजर आ रहे हैं। यानी नरेंद्र मोदी और अमित शाह के गढ़ में, नरेंद्र मोदी और अमित शाह के गढ़ गुजरात में उनके खिलाफ ही बगावत की सूर जो है गूंज रही है। भाजपा ने भी असंतुष्ट सदस्यों के साथ बैठक कर उन्हें मनाने का प्रयास शुरू कर दिया है। भाजपा को 2014 और 2019 के लोकसभा चुनावों में सभी 26 सीटों पर जीत मिली थी, लेकिन इस बार पार्टी को अपनों के विरोध के चलते दो उम्मीदवार को बदलने पड़ गए। इनमें से एक वडोदरा सीट से हैं। 2014 में प्रधानमंत्री मोदी वाराणसी के साथ-साथ खुद वडोदरा से चुनाव लड़े थे, जबकि 2019 में भाजपा की प्रत्याशी रंजन भट्ट 5 लाख वोटों से जीती थी। इस बार कार्यकर्ताओं के विरोध के कारण, विद्रोह के कारण जो है भट्ट को अपनी उम्मीदवारी वापस लेनी पड़ गई। नरेंद्र मोदी को शाह को बैकफुट पर आना पड़ा, क्योंकि आला कमान ने खुद भट्ट को जो है वडोदरा का सीट ऑफर किया था, लेकिन कार्यकर्ता इतना नाराज है, नाखू, नाखुश है, लोकल लीडर्स इतने नाखुश है कि भट्ट को उम्मीदवारों की सूची से हटाया गया। इसके बाद भाजपा ने वडोदरा से हिमांग जोशी को अपना उम्मीदवार घोषित किया। इसी तरह साबरकांठा सीट से भाजपा ने पहले इसी तरह साबरकांठा सीट से भाजपा ने पहले विकाजी ठाकुर को टिकट दिया, लेकिन कार्यकर्ताओं की नाराजगी के चलते उन्हें टिकट लौटाना पड़ा। दोस्तों, महज दो चार दिन पहले लोकसभा टिकट बंटवारे को लेकर के गुजरात बीजेपी में भयंकर बगावत हुई। बगावत उस समय हिंसक तक हो गई जब अमरेली में बीजेपी कार्यकर्ताओं के बीच झड़प हुई। यानी उम्मीदवारों की सूची को लेकर के, टिकट को लेकर के अमित शाह मोदी के गृह राज्य गुजरात में दोस्तों भयंकर झड़प हो गई। भयंकर एक जो है आप कह सकते हैं एक ऐसा विरोध हुआ जो हिंसक रूप ले लिया, मारपीट फसाद शुरू हो गया। इसके बाद ये खबर आ रही है कि गुजरात की 26 लोकसभा सीटों में से 8 सीटों पर बीजेपी की हार सुनिश्चित है और बीजेपी को शिकस्त देने वाले कोई और नहीं बल्कि इंडिया गठबंधन है, आम आदमी पार्टी है, अरविंद kejriwal है और कांग्रेस है। गुजरात विधानसभा चुनाव की दोस्तों बात करें, 2022 गुजरात विधानसभा में बीजेपी 156 सीटें जीती थी, कांग्रेस 17 सीटें जीती थी और आम आदमी पार्टी पहली बार, पहली बार चुनाव लड़के 5 सीटें विधानसभा में एक में से पांच सीटें हासिल की थी और इस बार कांग्रेस और आम आदमी पार्टी यानी इंडिया गठबंधन एक साथ वहां पर चुनाव लड़ रहे हैं, जिसके चलते ये माना जा रहा है कि जिस 26 के 26 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी क्लीन स्वीप करती थी, वहां पर 8 सीटों का नुकसान इंडिया गठबंधन के चलते, आम आदमी पार्टी के चलते, कांग्रेस के चल, चलते भारतीय जनता पार्टी को उठाना पड़ेगा। दोस्तों, बड़े-बड़े experts, political journalist, political experts ये मान रहे हैं कि दिल्ली के सिर्फ 7 सीटों पर चुनाव जीतने के लिए अरविंद kejriwal को बदनाम नहीं किया गया। अरविंद kejriwal गुजरात, गुजरात में जो आम आदमी पार्टी है उसके मुखिया भी अरविंद kejriwal है। गुजरात आम आदमी पार्टी को खुद नरेंद्र मोदी को शिकस्त देने के लिए, उनके गढ़ में उन्हें शिकस्त देने के लिए खुद अरविंद kejriwal चुनावी प्रचार में उतरते। और गुजरात में आम आदमी पार्टी जो है वो कम से कम 5 सीटें और कांग्रेस जो है 2 से 3 सीटों पर प्रोजेक्ट कर रही है कि इस बार इंडिया गठबंधन जो है 26 में से 8 सीटें जो है वो इंडिया गठबंधन के पास जा सकती हैं। और इसी के चलते कहीं गुजरात के 8 सीटों पर अरविंद kejriwal की पकड़ ना हो जाए, क्योंकि विधानसभा में देखा था पहली बार चुनाव लड़के आम आदमी पार्टी ने 5 सीटें हासिल की थी। 5 सीटें क्योंकि वहां पर 182 विधानसभा है, लेकिन इस बार तो महज 26 सीटें हैं। अगर उनमें से 7 से 8 सीटें आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के अलायंस के पास चला जाए, इंडिया गठबंधन के पास चला जाए, तो सोचिए ये भारतीय जनता पार्टी नरेंद्र मोदी और शाह के लिए उनके गढ़ में किसी बड़े तमाचे से कम नहीं साबित होगा। और इसी के चलते अरविंद kejriwal गुजरात का दौरा ना कर सके, अरविंद kejriwal गुजरात में कदम ना रख सके, चुनावी प्रचार ना कर सके। इसीलिए दिल्ली और गुजरात को देखते हुए भारतीय जनता पार्टी के जो आला कमान है, जो हाई कमान है, नरेंद्र मोदी और शाह के इशारे पर कहीं ना कहीं ईडी ने चुनाव से महज कुछ समय पहले अरविंद kejriwal को गिरफ्तार कर लिया, क्योंकि माना यह जा रहा था कि अरविंद kejriwal चुनावी प्रचार में जब उतरेंगे तो गुजरात के 7 से 8 सीटें जो है वो बड़े आसानी से इंडिया गठबंधन के झोले में चला जाएगा। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी को अगर 8 से 9 सीटों का, 7 से 9 सीटों का नुकसान अगर गुजरात अपने गृह राज्य में नुकसान झेलनी पड़ जाए तो सोचिए आगे भारतीय जनता पार्टी का हाल क्या होगा। 303 अभी भारतीय जनता पार्टी के पास है और नरेंद्र मोदी बीजेपी अकेले के दम पर 370 का दावा ठोक रही है। वैसे में 370 तो छोड़िए, 272 के लाले पड़ जाएंगे, क्योंकि इस बार महाराष्ट्र सबसे बड़ा राज्य, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार में भी भारतीय जनता पार्टी को लाले पड़ गए हैं। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी अगर अपने गृह राज्य में भी हारती है या 8 सीटें भी अगर गंवा देती है तो ये किसी चुनावी हार जो है, इस चुनावी हार को आप कह सकते हैं कि नरेंद्र मोदी और शाह के लिए 440 वोल्ट का झटका होगा। और ये भी माना जा रहा है कि अगर अरविंद kejriwal को अभी ना रोका जाए, अगर आम आदमी पार्टी को अभी ना रोका जाए, तो गुजरात में आने वाले समय में या आने वाले विधानसभा चुनाव में, 2027 विधानसभा चुनाव में आम आदमी पार्टी वर्सेस जो है भारतीय जनता पार्टी गुजरात में हो जाएगा। ऐसे में ये बड़ी चुनौती हो जाएगी भारतीय जनता पार्टी के लिए। इसीलिए, इसीलिए बड़ा खेल करने की कोशिश की गई अरविंद kejriwal को गिरफ्तार करके। ऐसे में दोस्तों आप हमें बताइए, अगर भारतीय जनता पार्टी शाह मोदी अपने गृह राज्य में 8 सीटें गंवा देते हैं तो ये कितनी बड़ी हार होगी उनके लिए। और 272 का आंकड़ा भी अगर भारतीय जनता पार्टी क्रॉस कर ले तो बहुत बड़ी उपलब्धि इसे माना जाएगा। फिलहाल इस वीडियो में इस-, इतना ही। राजनीति और राजनेताओं से जुड़ी खबरों के लिए, चुनाव से जुड़ी तमाम खबरों को पड़ताल के साथ और सटीक तरीके से पाने के लिए देशनीति को दोस्तों सब्सक्राइब करें। और बाकी आपसे मैं गुजारिश करूंगी कि चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाइएगा, जरूर चेक कीजिएगा आपने चैनल को सब्सक्राइब किया है, चैनल के लिए बेल आइकन को प्रेस किया है या नहीं, और साथ ही साथ एक लाइक वीडियो के लिए जरूर करें। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, जय भारत।